नमस्कार, मैं रुचि, आपका स्वागत है Jan Sandesh Times में। बीती रात इंडिया और आयरलैंड के बीच टी ट्वेंटी मैच खेला गया। बारिश के कारण रिड्यूस हुए इस 12 ओवर के मैच में भारत ने आयरलैंड को सात विकेट से मात दे दी। जीत तो पहले ही निश्चित थी, लेकिन इस मैच में कुछ ऐसा घटित हुआ जो बिल्कुल अनिश्चित था। क्या है, जानिए हमारी इस रिपोर्ट में। कहते हैं कि क्रिकेट अनिश्चितताओं का खेल है, लेकिन ऐसी अनिश्चितता हो जाएगी ये किसी क्रिकेट प्रेमी ने नहीं सोची होगी। आप भी सुनेंगे तो यकीन नहीं कर पाएंगे, क्योंकि अगर कहा जाए कि 130 की औसत स्पीड वाले गेंदबाज bhuvneshwar kumar ने 208 की स्पीड से गेंद फेंकी तो मैं और आप क्या कोई भी यकीन नहीं करेगा। लेकिन कल के मैच में ऐसा ही हुआ। भुवनेश्वर ने एक नहीं लगातार तीन गेंदें 200 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से फेंकी। जी हां, चौंकिए मत, हम तो कह रहे हैं कि वो बिल्कुल ठीक है। दरअसल ब्रॉडकास्ट के स्पीडोमीटर में भुवी की एक गेंद 227 किलोमीटर प्रति घंटा तो दूसरी 208 और तीसरी 201 किलोमीटर प्रति घंटे की रही। टीवी पर जैसे ही यह आंकड़ा आया, फैंस सकते में आ गए, क्योंकि जो shoaib akhtar रावलपिंडी एक्सप्रेस के नाम से मशहूर थे, जिन्होंने 2003 विश्व कप में इंग्लैंड के खिलाफ 161.3 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से गेंद फेंकी थी, जो आज तक वर्ल्ड रिकॉर्ड था और इसे कोई नहीं तोड़ पाया है। तो सकते में तो हर कोई आ जाएगा। रातों रात भुवी की रफ्तार के स्क्रीनशॉट्स Social Media पर वायरल हो गए। एक यूजर ने तो स्क्रीनशॉट पोस्ट करते हुए ये भी लिख दिया कि कौन है shoaib akhtar और umran malik, भुवी ने अभी सबसे तेज गेंद फेंकी है। खैर, स्क्रीनशॉट वायरल हुए हैं, तरह-तरह की चर्चाएं हुई हैं, लेकिन इसके पीछे कहानी कुछ अलग ही है जो कि बाद में पता चली। दरअसल मैच के दौरान स्पीडोमीटर में तकनीकी खामी आ गई थी, जिसकी वजह से भुवनेश्वर की दो गेंदों की स्पीड इतनी ज्यादा बताई गई। यही वजह है कि shoaib akhtar का रिकॉर्ड अब भी बरकरार है। Sports desk, Jan Sandesh Times.